Hello everyone, myself Doctor Bharat Singh Meena from Government College Kota. आज हम केमिकल बॉन्डिंग के अंतर्गत Covalent Bond में हाइब्रिडाइजेशन या संकरण के बारे में अध्ययन करेंगे। तो हम हाइब्रिडाइजेशन किसे कहते हैं और ये किस प्रकार से ऑर्बिटल्स के मध्य बनता है, इस सब के बारे में अध्ययन करने से पहले मैं आप लोगों को प्रीवियस लेक्चर में modern theory, valence bond theory के बारे में जो डिस्कस किया था, उसी के आधार पर मैं एक बार पुनः रिमाइंड कराना चाहूँगा कि वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के अकॉर्डिंग एक एटम उतने Covalent Bond बनाएगा जितने उस एक परमाणु के पास अयुग्मित इलेक्ट्रॉन वाले कक्षक ओवरलैपिंग के लिए उपलब्ध होंगे। यदि हम यहाँ beryllium, boron and carbon, beryllium का एटॉमिक नंबर कितना है? फोर, और इसका अगर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखें तो इसका होगा वन एस टू और two S two. Clear? Boron, boron का एटॉमिक नंबर है फाइव, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा one S two, two S two और टू पी एक्स वन। और इसी प्रकार से अगर आप कार्बन का देखेंगे तो कार्बन का भी one S two, two S two और टू पी एक्स वन और टू पी वाई वन। तो अगर आप बेरिलियम, बोरॉन और कार्बन इन तीनों के विन्यास पर ध्यान दें तो आप देखेंगे कि बेरिलियम में एक भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन आपको दिखाई नहीं दे रहा है, बोरॉन में आपको एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहा है और कार्बन में आपको दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं। तो इसके आधार पर तो बेरिलियम में, बेरिलियम में Covalent Bond कितने होंगे? जीरो। बोरॉन में कितना होगा? एक, और कार्बन में कितने होंगे? दो। लेकिन ये सही नहीं है। हम जानते हैं कि बेरिलियम कैसा है, बेरिलियम आपका है डाई, डाइकोवेलेंट और बोरॉन है आपका ट्राइकोवेलेंट और कार्बन है आपका टेट्राकोवेलेंट। या हम कहें कि ये सर्वविदित तथ्य है कि बेरिलियम एक द्विसंयोजी द्विसंयोजी है, बोरॉन एक त्रिसंयोजी है और कार्बन एक चतुर्संयोजी तत्व है।
लेकिन ये सब कैसे हुआ, इसकी व्याख्या करने के लिए बीबीटी के अनुसार जब इसकी व्याख्या की तो उन्होंने ये बताया, पॉलिंग ने, कि टू एस कक्षक के युग्मित इलेक्ट्रॉनों में से एक इलेक्ट्रॉन टू पी कक्षक में चला जाता है, जिससे क्या होगा, बेरिलियम, बोरोन और कार्बन में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो, तीन और चार हो जाएगी, जिससे अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो, तीन, चार होने से इनके मध्य डाइवेलेंट, डाइकोवेलेंट, ट्राइकोवेलेंट और टेट्राकोवेलेंट बॉन्ड बनते हैं। और इलेक्ट्रॉनों की इस प्रकार से जो प्रमोशन होता है, क्रम क्रमोन्नति होती है, वह उसी मुख्य क्वांटम संख्या के लिए ही संभव है, क्योंकि उसी मुख्य क्वांटम संख्या में कक्षकों में जो ऊर्जा का अंतर होता है वो कैसा होता है, कम होता है। और इतनी इतनी ऊर्जा उन्हें कहाँ से मिल जाती है, अभिक्रिया ऊष्मा से प्राप्त हो जाती है। इलेक्ट्रॉनों के प्रमोशन या क्रमोन्नत होने के बाद की जो अवस्था होती है उसे हम एक्साइटेड स्टेट या उत्तेजित अवस्था कहते हैं। ध्यान दें, हमेशा जो एक्साइटेड स्टेट है उसको स्टार सिंबल द्वारा प्रदर्शित करते हैं। अगर आप बेरिलियम, बोरोन और कार्बन के लिए ग्राउंड स्टेट और एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखेंगे तो आपको इस प्रकार से दिखाई देंगे। ये देखिए आप, ये आपकी बेरिलियम है और इसकी ये ग्राउंड स्टेट है। इसमें आपका केवल टू एस कक्षक में दो युग्मित इलेक्ट्रॉन हैं, पी एक्स, पी वाई और पी जेड, इसमें कोई भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है। ये ग्राउंड स्टेट की स्थिति है। अगर बोरोन की ग्राउंड स्टेट देखें तो इसमें एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है और कार्बन में देखें तो इसमें दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। लेकिन जब ये एक्साइटेड स्टेट में जाएंगे, आप, आप देख रहे हैं यहाँ बेरिलियम था और यहाँ बेरिलियम स्टार, स्टार है, इसका मतलब ये बेरिलियम की एक्साइटेड स्टेट है। तो यहाँ से टू एस से एक एक इलेक्ट्रॉन मूव करके कहाँ चला गया, टू पी एक्स में। तो टोटल अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हो गई, दो। और इसीलिए दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या होने के कारण ये डाई Covalent Bond बनाता है। इसी प्रकार से बोरोन को देखें तो बोरोन में एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन पहले से था और यहाँ टू एस से एक इलेक्ट्रॉन मूव करने के कारण एक तो टू एस का अयुग्मित इलेक्ट्रॉन और दो पी एक्स और पी वाई के अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मिलाकर टोटल अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या तीन हो गई। तो एक्साइटेड स्टेट में टोटल तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होने के कारण ये तीन Covalent Bond बनाएगा, इसलिए ये ट्राइकोवेलेंट है।
और इसी प्रकार से अगर कार्बन और कार्बन की एक्साइटेड स्टेट देखें तो कार्बन के दोनों युग्मित इलेक्ट्रॉन में से एक इलेक्ट्रॉन मूव कर, कर जाएगा और टू पी एक्स वाई और जेड तीनों में एक एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे और टू एस से एक इलेक्ट्रॉन मूव करने के कारण यहाँ भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन शेष बचेगा और चार अयुग्मित इलेक्ट्रॉन आपको दिखाई देंगे। और चार अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होने के कारण बीबीटी के अकॉर्डिंग चार ही Covalent Bond का निर्माण होगा। इसीलिए कार्बन निर्विवादित रूप से टेट्राकोवेलेंट एलिमेंट है। अब बात आती है कि बीबीटी के अकॉर्डिंग क्या होता है कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन वाले जो ऑर्बिटल्स होते हैं वो ओवरलैपिंग करके Covalent Bond बनाते हैं। और इस बीबीटी के अकॉर्डिंग अगर आप मीथेन को देखें तो एक कार्बन परमाणु चार हाइड्रोजन परमाणुओं के हाइड्रोजन परमाणुओं के क्योंकि हाइड्रो एक हाइड्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होता है, एक, तो वो किस में होगा, वन एस कक्षक में। तो हम इसको कह सकते हैं कि एक कार्बन परमाणु चार हाइड्रोजन परमाणुओं के वन एस कक्षक के कार्बन के कौन-कौन से ऑर्बिटल से ओवरलैपिंग करेगा, कार्बन का एक तो होगा टू एस ऑर्बिटल और तीन होंगे two P X, two P Y और टू पी जेड ऑर्बिटल होंगे, जबकि हाइड्रोजन के चारों ऑर्बिटल्स के पास वन एस कक्षक उपलब्ध होगा और ये ओवरलैपिंग करके चार सहसंयोजक बंध बनाएंगे। लेकिन आप देखेंगे कि इस अवस्था में एक बंध तो कैसा होगा, वन एस और टू एस के मध्य बनने की वजह से एस एस बंध होगा, और बाकी के तीन, तीन हाइड्रोजन परमाणु तो एस ऑर्बिटल उपलब्ध कराएंगे, लेकिन कार्बन क्या करेगा, पी एक्स, पी वाई और पी जेड उपलब्ध कराएगा, तो बाकी तीन बंध होंगे एस पी अतिव्यापन से बनेंगे। अब हम जानते हैं कि एस ऑर्बिटल तो स्फेरिकल उसकी शेप होती है, इसलिए उस पर दिशा का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन पी ऑर्बिटल आपका कैसा होता है, दिशात्मक होते हैं, और दिशा, दिशात्मक होने के कारण वो कैसे होते हैं, अधिक प्रबल बंध होते हैं दिशात्मक होने के कारण। अब सी एच फोर का एक बंध तो दुर्बल, इसके अनुसार क्या हुआ, एस एस वाला बंध तो दुर्बल है और शेष बंध उसके कैसे हो गए, स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग होने चाहिए। इसके अतिरिक्त और क्या होगा कि तीनों पी कक्षक परस्पर 90 डिग्री के कोण पर स्थित होंगे और तीन एस पी Covalent Bond में परस्पर 90 डिग्री का कोण होगा, जबकि चौथा एस एस बंध इन तीनों के साथ 125 डिग्री के कोण पर स्थित होगा। आप देखिए यहाँ पर अगर आप यहाँ नज़र डालेंगे तो देखिए ये कार्बन है और ये इसके साथ एक्स, वाई और जेड और एक ये हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन परमाणु इसके साथ Covalent Bond बना रहे हैं। क्योंकि हाइड्रोजन के पास तो वन एस कक्षक उपलब्ध है चारों के पास, लेकिन कार्बन के पास एक तो टू एस है और बाकी P X P Y P Z है, तो एक तो इसका एस एस ओवरलैपिंग से बॉन्ड बनेगा और बाकी के एस पी ओवरलैपिंग से बॉन्ड बनेंगे। तो पी ऑर्बिटल दिशात्मक होने के कारण कैसे हैं ये परस्पर 90 डिग्री पे, देखिए ये वाला और इस वाले को देखिए 90 डिग्री पे, लेकिन एस और पी यहाँ पर देखेंगे कि जो एस एस बंद होगा इन तीनों के साथ 125 डिग्री का कोण बना रहा है, इसके और इसके साथ 125 डिग्री का कोण बना रहा है। लेकिन आप देखें कि ये प्रयोगों द्वारा सिद्ध हो चुका है कि कार्बन की संरचना इस प्रकार की नहीं होती है, कार्बन की संरचना इस प्रकार की नहीं होती है। और कार्बन की संरचना कैसी होती है? मीथेन से जुड़े हुए चारों हाइड्रोजन परमाणु हर दृष्टि से बिल्कुल समान हैं, अर्थात चारों किस प्रकार से वो बनाते हैं चारों, ये हाइड्रोजन, ये कार्बन और ये हाइड्रोजन, इस प्रकार से बिल्कुल समान कोण है और चारों सी एच बंधों की ऊर्जा भी बिल्कुल बराबर है। लेकिन ये तभी संभव है जब मीथेन का अणु चतुष्फलकीय आकार में हो, चतुष्फलकीय इस प्रकार के आकार में हो, और चतुष्फलकीय आकार में जब होगा तो उसके केंद्र में कार्बन परमाणु होगा और चार कोनों पर, ये चार कोने आप देख रहे हैं, इन पर हाइड्रोजन परमाणु स्थित हों, तभी इसकी आकृति चतुष्फलकीय होगी। इसी प्रकार से अगर हम B X three, B X two, इन, इनके भी अगर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यासों पर नज़र डालें तो इनमें भी आपको त्रिभुजीय बी एक्स थ्री और बी एच थ्री में त्रिभुजीय समतलीय संरचना संभव नहीं है, और बी एक्स टू में यह वास्तव में एक रेखीय अणु है। इन सब की व्याख्या करने के लिए पॉलिंग ने एक टर्म का उपयोग किया और वो टर्म थी हाइब्रिडाइजेशन। उसकी, उसका कॉन्सेप्ट दिया हाइब्रिडाइजेशन का, और हाइब्रिडाइजेशन के अनुसार उन्होंने ये बताया कि हाइब्रिडाइजेशन किसे कहते हैं। उनके अनुसार यदि किसी परमाणु के बाह्य ध्यान दें, यदि किसी परमाणु के बाह्यतम कोश या हम उस बाह्यतम कोश को क्या कहें, संयोजकता कोश के लगभग समान ऊर्जा लेकिन भिन्न भिन्न आकृति वाले कक्षक परस्पर मिश्रित होकर एकदम समान आकृति और ऊर्जा वाले उतनी ही संख्या में नए कक्षक बनाएँ जितनी संख्या में वो भाग ले रहे थे, तो इस प्रक्रिया या इस परिघटना या हम इसे कहें प्रोसेस या फेनोमेनन को हम हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं। और इस प्रोसेस में जो नए ऑर्बिटल्स बनते हैं उन्हें हम हाइब्रिड ऑर्बिटल्स कहते हैं। और हाइब्रिड ऑर्बिटल्स उनकी शेप, एनर्जी और डायरेक्शन में बिल्कुल एक दूसरे के समान होते हैं। ये ध्यान रखें कि जो हाइब्रिड हाइब्रिड ऑर्बिटल्स होंगे वो आकृति की दृष्टि से, ऊर्जा की दृष्टि से और दिशा की दृष्टि से बिल्कुल एक दूसरे के समान होंगे। हालांकि जो हाइब्रिडाइजेशन है वो एक कैसी प्रक्रिया है, ऊष्माशोषी प्रक्रिया है, फिर भी हाइब्रिडाइजेशन होता है। इसका क्या कारण है? इसका कारण यह है कि हाइब्रिडाइजेशन के बाद बने हुए हाइब्रिड ऑर्बिटल्स कैसे होंगे, दिशात्मक प्रकृति के होंगे। और दिशात्मक प्रकृति के होने के कारण जो अतिव्यापन होगा वो कैसा होगा, इफेक्टिव होगा। और इफेक्टिव अतिव्यापन होने से इतनी मात्रा में ऊर्जा रिलीज हो जाएगी कि संकरण के लिए आवश्यक ऊर्जा की पूर्ति के बाद भी एनर्जी रिलीज होगी। ठीक है, दिशात्मक प्रकृति के होने के कारण इफेक्टिव अतिव्यापन हुआ और इफेक्टिव अतिव्यापन होने के कारण जो ऊर्जा मुक्त हुई वो इतनी मात्रा में मुक्त होती है कि हाइब्रिडाइजेशन के लिए भी आवश्यक ऊर्जा की पूर्ति के बाद भी एनर्जी रिलीज होती है। और जब एनर्जी रिलीज होगी तो इससे सिस्टम कैसा होगा आपका, स्टेबल होगा। और इसी कारण संकर कक्षकों के द्वारा बने हुए बंध कैसे होते हैं, बहुत मजबूत होते हैं। और इसे सिद्ध करने के लिए मीथेन की संभवन ऊर्जा का परिकलन किया और उस परिकलन करने से ये सिद्ध हुआ कि कार्बन से सी एच फोर ही क्यों बनता है, सी एच टू क्यों नहीं बनता। कई बार ये पूछ लिया जाता है क्या कारण है कि कार्बन से सी एच फोर ही क्यों बनता है, सी एच टू क्यों नहीं बनता। इसके लिए जब हम इसका संभवन ऊर्जा के कैलकुलेशन करेंगे और उसके ऊर्जा परिवर्तन के अगर आप साइकिल पर ध्यान दें तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि क्या कारण है कि सी एच फोर ही बनता है। आप देखिए इसका अगर डायग्राम देखें सी एच फोर बनने के लिए ऊर्जा परिवर्तन का, तो आप यहाँ देख रहे हैं जो कार्बन है, आपका कार्बन कैसा है यहाँ, ठोस अवस्था में, और इसके साथ ये एच टू जुड़ा हुआ है, ये कैसी अवस्था में, गैसीय अवस्था में। अब देखेंगे कि इन दोनों, इन दोनों का बाद में क्या हुआ, सब्लिमेशन, ऊर्ध्वपातन ऊर्जा। ऊर्ध्वपातन के बाद क्या हो गया कि कार्बन सॉलिड से किस में कन्वर्ट हो गया, गैस में। और उसके बाद क्या हुआ, इसका डिसोसिए-, डिसोसिएशन हो गया, वियोजन हो गया। वियोजन होने के कारण आप देख रहे हैं कि जो इसके ऑर्बिटल्स हैं इस प्रकार से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ग्राउंड स्टेट में आपका दिखाई दे रहा है two S two, two P X one और टू पी वाई वन। उसके बाद इसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी देखें तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के बाद एक ग्राउंड स्टेट में जाने के बाद इसके पास चार अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हो गए। और ई टू देखेंगे तो ई टू के बाद देखेंगे कि कार्बन की जो संकृत अवस्था है वो कैसी है, एस पी थ्री। और जो इसकी अभिक्रिया ऊष्मा है वो कितनी है, माइनस पाँच सौ अठहत्तर किलो कैलोरी प्रति मोल। और जब ये सी एच फोर आपका ये बन गया है तो यहाँ पर डेल एच कितना आया, माइनस एटीन किलो कैलोरी प्रति मोल। ये किसके लिए आया, सी एच फोर के लिए। अब अगर आप सी एच टू के लिए इसी चीज़ को देखें, सी एच टू बनने के लिए ऊर्जा परिवर्तन देखेंगे तो यहाँ कार्बन सॉलिड है और यहाँ दो हाइड्रोजन परमाणु हैं, सब्लिमेशन एनर्जी इसकी इतनी 172 आ रही है। उसके बाद ये गैस में कन्वर्ट हो गया कार्बन, फिर इसकी डिसोसिएशन एनर्जी वियोजन ऊर्जा, वियोजन ऊर्जा के बाद भी आपका इस प्रकार से परिवर्तित हुआ, फिर अभिक्रिया ऊष्मा और ये सी एच टू का निर्माण हुआ। और जो संभवन ऊष्मा है वो है सी एच टू की माइनस थर्टीन किलो कैलोरी प्रति मोल। तो आप देख रहे हैं कि सी एच फोर के लिए जो संभवन ऊष्मा थी वो थी एट्टी किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त हो रही थी एक मोल सी एच फोर बनने में, जो सी एच फोर को एक स्थायी यौगिक बनाती है। इसके विपरीत अगर हम सी एच टू को देखते हैं तो यहाँ पर जो उसकी मुक्त ऊर्जा वो है थर्टीन किलो कैलोरी, तो एटीन की तुलना में कम है। यह उच्च ऊर्जा स्तर पर होता है और ये कम स्थायी होता है। आप देखिए यहाँ पर ये सी एच टू है, इसकी थर्टीन किलो कैलोरी प्रति मोल है सी एक सी एच टू बनने में, तो ये कम स्थायी है उच्च ऊर्जा स्तर पर। जबकि सी एच फोर बन रहा है तो इसकी एटीन किलो कैलोरी प्रति मोल है, एक मोल से इतनी ऊर्जा मुक्त होती है, तो ये अधिक स्थायी है। यही कारण है कि सी एच फोर तो बनता है लेकिन सी एच टू नहीं बनता।
अब आप देखिए संकरण के नियम। संकरण के कौन-कौन से नियम हैं। संकरण का जो सबसे पहला नियम है वो ये है कि संकरण में भाग लेने वाले कक्षक लगभग समान ऊर्जा स्तर पर उसी मुख्य क्वांटम संख्या वाले और उसी परमाणु अथवा आयन के होने चाहिए। पहला नियम है, एक तो समान ऊर्जा के होने चाहिए लगभग के, और उनकी क्वांटम संख्या उसी क्वांटम संख्या के होने चाहिए उस परमाणु उस या आयन की। दूसरा इसका महत्वपूर्ण बिंदु है, संकरण में भाग लेने वाले कक्षकों व नए बने संकर कक्षकों की संख्या बिल्कुल बराबर होती है, इसमें अंतर नहीं होना चाहिए, जितने भाग ले रहे हैं उतने ही नए बनेंगे। तीसरा है, किसी परमाणु के लिए एक निश्चित प्रकार का संकरण डिसाइड नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि यह किस पर डिपेंड करता है? केमिकल एनवायरनमेंट पर यह डिपेंड करता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप देखें, ethane C two H six, ethylene C two H four, acetylene C two H two में अगर प्रत्येक कार्बन परमाणु को देखें तो एथेन में आपका कार्बन परमाणु का संकरण है एस, यहाँ पर तीन है कार्बन परमाणु का, मतलब एस पी थ्री संकरण है इसमें, और एथिलीन में दो है, तो यहाँ पर क्या है एस पी टू, और एसिटिलीन में है एक, एक हाइड्रोजन परमाणु, क्योंकि यहाँ पर ये कितने हाइड्रोजन परमाणु से जुड़ा हुआ है कार्बन, तीन से, तो इसका संकरण हो गया एस पी थ्री। एथिलीन में जुड़ा हुआ है दो से, तो संकरण हुआ एस पी टू, और एसिटिलीन में जुड़ा हुआ है एक से, तो संकरण हुआ एस पी। तो ये केमिकल एनवायरनमेंट पर डिपेंड करता है, संकरण को पहले से डिसाइड नहीं किया जा सकता। चौथा है इसका, संकरण में परमाणु कक्षक भाग लेते हैं, इलेक्ट्रॉन नहीं लेते हैं, ये ध्यान रहे, केवल परमाणु के जो ऑर्बिटल्स हैं वही भाग लेते हैं, और इलेक्ट्रॉनों का तो संकरण होने के पश्चात नए सिरे से ऑर्बिटल्स में डिस्ट्रीब्यूशन होता है। अब संकरण में चाहे पूर्ण भरे हुए, आधे भरे या रिक्त, किसी भी प्रकार का ऑर्बिटल भाग ले सकता है, और संकरण के पश्चात इन नए बने हुए कक्षकों में इलेक्ट्रॉन इस प्रकार से बंटवारा होता है कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिकतम हो। ये ध्यान रहे कि किसी भी प्रकार के ऑर्बिटल्स भाग तो ले सकते हैं, लेकिन संकरण के पश्चात जो नए ऑर्बिटल्स बनेंगे उनमें इलेक्ट्रॉन का बंटवारा इस प्रकार से होना चाहिए कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिकतम हो। पांचवा है आपका, अधिकांश जो हाइब्रिड ऑर्बिटल है एकदम समान होते हैं।
किंतु त्रिविमीय आकाश में उनका विन्यास एक दूसरे से भिन्न हो सकता है। कहाँ पर? त्रिविमीय आकाश में। छठवां है, संकरण के प्रकार से किसी अणु की ज्यामिति और बंध कोण आदि बतलाए जा सकते हैं। ज्योमेट्री कैसी है, बॉन्ड एंगल कितना है, उसको भी आप संकरण के टाइप से बता सकते हो। सातवां है, संकरण एक हाइपोथेटिकल कॉन्सेप्ट है, ये काल्पनिक अवधारणा है, इसका उपयोग प्रायोगिक तथ्यों को समझाने के लिए किया जाता है। लास्ट अंतिम बिंदु है, संकरण के प्रकार को प्रदर्शित करने के लिए हम संकरण में भाग लेने वाले कक्षकों के नाम के ऊपर उनकी संख्या प्रदर्शित करते हैं। कैसे? उदाहरण के लिए देखें, जैसे कितने कक्षक भाग ले रहे हैं, जैसे एस पी थ्री, तो इसमें चार कक्षक भाग ले रहे हैं, एक एस और तीन पी ऑर्बिटल भाग ले रहे हैं, तो ये आपको पता चल रहा है। तो ये यही कह रहा है कि संकरण में भाग लेने वाले कक्षकों के नाम उनके संख्या ऊपर प्रदर्शित करते हैं। इसी प्रकार से एस पी टू को देखो तो एस पी टू का मतलब है कि एक एस और दो पी ऑर्बिटल भाग ले रहे हैं। एस पी का मतलब है एक एस और एक पी कक्षक भाग ले रहा है। तो ये थे आपके संकरण के नियम। Thank you.